Hello students, welcome to my YouTube channel Mathematics World. तो कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा कर रहा हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने घर पर स्वस्थ होंगे। तो थंबनेल आप सभी लोगों ने देख ही लिया होगा। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ Ma Mathematics जो हम करते हैं उसके जो हमारे बेस्ट कॉलेजेस हो सकते हैं उसके बारे में बेटा आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ। देखो, काफ़ी ज़्यादा मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि सर हमें जो MA Mathematics है उसके बहुत सारे कॉलेज वगैरह कुछ सजेस्ट कर दीजिए कि हम कहाँ से ये कोर्स कर सकते हैं, क्या ये प्राइवेट हो सकता है, नहीं हो सकता, Regular हो सकता है, नहीं हो सकता। तो देखो, काफ़ी वीडियोज़ मैं पहले भी दे चुका हूँ। इस वीडियो का मेन पर्पज़ यही है कि आपको बेसिक कॉलेज वगैरह मैं बता दूं और आपको समझ में आ जाए कि ये कोर्स कहाँ से किस तरीके से आपको करना है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो MA Mathematics है ये आप Regular भी कर सकते हो, प्राइवेट भी कर सकते हो। प्राइवेट जानते हो ना वो कि साल में एक बार आपको पेपर देने हैं और क्लास वगैरह आपकी होंगी नहीं, और उसमें ईयरली सिस्टम होगा। और बेसिकली अगर Regular करते हो ये कोर्स तो उसमें सेमेस्टर सिस्टम होगा। ये लास्ट वीडियोज़ में भी मैं काफ़ी बार आपको बता चुका हूँ। बट ये जो हमारा मेन टॉपिक है इस वीडियो का, तो ये है वो उनमें मैं बताने वाला हूँ आपको बेसिक कॉलेज कि भाई कॉलेज कौन कौन से आपके लिए बढ़िया साबित हो सकते हैं। अब कॉलेज का एक फंडामेंटल आपको समझना होगा बहुत अच्छे से। देखो, जैसे मैं Ghaziabad में रहता हूँ, अब देखो कॉलेज बच्चे पूछते हैं कि सर हमें कॉलेज बताओ, और पूरे देश भर से यहाँ तक कि मैं देख पा रहा हूँ बिहार वगैरह साइड से, है ना, तो काफ़ी बच्चे वगैरह पूछते हैं कि भाई हमें सर बता दो कॉलेज। अब देखो ऐसा भाई मैं Ghaziabad में बैठ कर मेरे को सब कॉलेजों का तो पता नहीं है, या सब यूनिवर्सिटी का तो बहुत अच्छे से पता नहीं है कि कहाँ ये कोर्स अवेलेबल है या नहीं है। तो देखो, जैसे मैं अब यहाँ बेसिक बात करूँगा, भाई मैं Uttar Pradesh Ghaziabad में रहता हूँ, ठीक है। तो Ghaziabad में बेसिकली यहाँ जो बहुत फेमस 3 से 4 कॉलेज हैं जिनमें सभी कोर्सेज अवेलेबल रहते हैं, जिसमें एक एमएमएच कॉलेज हो गया, एक शंभूदयाल कॉलेज हो गया, और एक आपका एलआर कॉलेज हो गया, मिहिर भोज कॉलेज भी यहाँ पास में पड़ता है, वो भी आपका हो गया, ठीक है। और एक नोएडा में पड़ता है पीजी कॉलेज, वो भी। तो ये 4-5 कॉलेज आपके बड़े फेमस कॉलेज हैं। अब देखो, अगर मैं बात करूँ तो इन 4-5 के 4-5 में ही आप MA Mathematics कर सकते हो। जितने भी प्राइवेट वाले, जितने भी बच्चे प्राइवेट करने की सोच रहे हैं कि भाई हमें पेपर पेपर देने, तो वो सभी बच्चे MA Mathematics इन 4 से 5 कॉलेज में कर सकते हो, क्योंकि वहाँ तो ऑनलाइन फॉर्म निकलते हैं और ऑनलाइन फॉर्म में बेसिकली आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होते हैं, उसमें कॉलेज का तो कोई रोल ही नहीं होता। जो प्राइवेट वाले स्टूडेंट है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे, क्योंकि उसमें पढ़ाई लिखाई का तो कोई रोल ही नहीं होता भाई, उसमें तो केवल आपको पेपर देना है, देना जाने होते हैं और पेपर देकर आप जा सकते हैं। अभी लास्ट ईयर मेरे एक स्टूडेंट था जिसने शंभूदयाल कॉलेज में आ, पेपर दिए थे और मात्र और मात्र 2 बच्चे थे MA Mathematics वाले जो MA Mathematics कोर्स कर रहे थे। मतलब पूरे इस कोर्स के 2 ही बच्चे थे, केवल और केवल 2 बच्चे। तो 2 बच्चों के लिए ही आपके पेपर वगैरह आए, 2 बच्चों के लिए ही सीटिंग अरेंजमेंट हुआ। जैसे आप देखोगे बीएससी में या बीसीए वगैरह में आपने देखा होएगा, या बीए में आपने देखा होगा कि भाई बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो ऐसा इसमें नहीं होता, क्योंकि ये कोर्स ही देखो बहुत कम लोगों को पता, इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता।
तो जो प्राइवेट वाले वो चार पाँच में आराम से आप दे सकते हो, किसी भी कॉलेज में दे सकते हो। अगर ऑनलाइन शो रहा है, जैसे फॉर्म निकलते हैं ऑनलाइन शो रहा है ना कि आपने एमए डाला और फिर मैथमेटिक्स सब्जेक्ट वो पूछता है, आपने मैथमेटिक्स डाला, तो आप कोई भी कॉलेज डाल सकते हो, क्योंकि वहाँ से कोई मतलब नहीं होता, कॉलेज से तो कोई जरा सा मतलब नहीं, वहाँ तो केवल आपके केंद्र मिलेगा आपको कि जहाँ आपको पेपर देकर आने हैं। ठीक है बेटा। अब देखो Regular वाले में पूछते हैं कि बच्चे सर की कॉलेज बताओ। अब देखो जैसे मैं बात करूंगा यहाँ एमएमएच कॉलेज की, तो यहाँ पर ये एमएमएच कॉलेज में अवेलेबल है Ma Mathematics. भाई सेमेस्टर सिस्टम होता है, first semester, second semester, third semester, fourth semester, चार सेमेस्टर मिलेंगे आपको करने के लिए, और चार दो साल में आपके चार सेमेस्टर कंप्लीट होंगे। MA Mathematics जो है एमएमएच कॉलेज में अवेलेबल है। बट अगर मैं बात करूंगा शंभूदयाल में, तो शंभूदयाल में एमए है और सब्जेक्ट्स है, बस उसमें मैथ नहीं है। तो ये बेटा सबसे पहले ये सारी बातें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये सब ये बातें इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको क्योंकि सबसे पहले ये आपको अपने आसपास के कॉलेजेस में जाकर देखो सबसे पहले खुद ही पता करना पड़ेगा। भाई अगर मान लो आप बिहार से हो, पटना यूनिवर्सिटी से हो बिहार की, तो अब मेरे को क्या पता कि पटना यूनिवर्सिटी में क्या चीज़ें अपडेट किस किस तरीके से हो रही हैं। बेसिकली मैंने तो बताया है, ये ये मेरे को मेरे को अच्छे से पता है कि हाँ ये जो कोर्स है अभी पिछले पाँच सात सालों में काफ़ी पॉपुलर हुआ है कि बच्चे फिजिक्स केमिस्ट्री ना लेकर बीए मैथमेटिक्स कर रहे हैं और फिर MA Mathematics कर रहे हैं। अब देखो करना ना करना आप लोगों के हाथ में है, मेरा केवल आप लोगों मेरा केवल इन्फॉर्मेशन देना है, इससे ज़्यादा मैं कोई नहीं आपको ये सजेस्ट नहीं कर रहा कि आप इसे ही करो। ऐसा बहुत बच्चे पूछते हैं सर बीएससी करें, बीए मैथमेटिक्स करें, एमए करें या एमएससी मैथमेटिक्स करें, तो मैं बिल्कुल कभी सजेस्ट नहीं करता किसी को। मेरा तो काम केवल इन्फॉर्मेशन देना है। और दूर दूर से मेरे पास बहुत लोग फ़ोन करते हैं कि सर इसके बारे में से केवल आप नहीं जा आपने ही डाल रखा, किसी और टीचर ने डाल ही नहीं रखा। तो देखो जितना मुझे पता होता है, जितना भी मेरे सर मेरे हैंड से आप लोगों के लिए हेल्प हो सकते है वो मैं ज़रूर करता हूँ। आ रही है बात समझ में? तो देखो ये चीज़ आपको खुद अपने यूनिवर्सिटी में जाकर अपने आसपास के जो कॉलेज होते हैं उनमें जाकर आपको पता करना होगा कि हम किस कॉलेज से ये कोर्स कर सकते हैं और किस कॉलेज से नहीं कर सकते। आ रही है बात समझ में? तो ये विशेष बात है जो काफ़ी बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर आप कॉलेज बता दीजिए। तो जो बच्चे देखो अब देखो जैसे आ, मैं बात करूंगा जो भी बच्चे Uttar Pradesh से हैं तो उनके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, उनके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। जैसे मैं बात करूं भाई मेरठ कॉलेज में भी आप कर सकते हो, एमएमएच कॉलेज में भी आप कर सकते हो, और एनआरसीसी कॉलेज जो है आपका बुलंदशहर साइड में, बहुत सारे कॉलेज है जिनमें कोर्स अवेलेबल है। और इतने सारे को इतने सारे कॉलेजेस हैं जितने भी सीसीएसयू में, सीसीएसयू में लगभग लगभग बात करूँ तो 80% कॉलेजेस में ये कोर्स अवेलेबल है, तो आप आराम से कर सकते हो। बट अगर किसी अदर यूनिवर्सिटी की आप पूछोगे तो बेटा आपको खुद पता करना पड़ेगा। मेरा काम है कोर्स की डिटेल बताना कि भाई क्या क्या किस किस तरीके से कैसे कैसे चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो इस वीडियो का मेन पर्पस मेरा यही था कि आपको अच्छे से समझा दिया जाए कि कोर्स क्या है, कैसे है। मैं होप कर रहा हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और फिर भी अगर बेटा कोई डाउट होता है तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं, कोई भी क्वेरी होती है, कोई भी क्वेश्चन होता है तो बेसिकली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ भी चलती है हमारे YouTube चैनल पर, सभी कोर्सेज की चलती हैं।
चाहे उसमें बीसीए हो, चाहे बीएससी हो, चाहे बीए मैथमेटिक्स हो, चाहे MA Mathematics, चाहे Msc mathematics हो, सभी की क्लासेस वगैरह होती हैं, आप जाकर देख सकते हैं। बाकी कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप WhatsApp Channel से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ काफ़ी ज़्यादा मटेरियल आपको मिलेगा और बेसिक अपडेट भी आपको मिलते रहते हैं वहाँ पर, क्योंकि काफ़ी बार जो वीडियोज़ वगैरह मैं नहीं बना पाता हूँ तो आपको बेसिकली मैं WhatsApp Channel पर अपडेट कर देता हूँ। तो भाई सभी चीज़ की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, चाहे वो Facebook Page हो, Facebook Group हो, चाहे WhatsApp Channel हो। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी थोड़ी थोड़ी तो इन्फॉर्मेटिव ज़रूर ही लगी होगी, कुछ ना कुछ तो सीखने के लिए ज़रूर मिला होगा। बाकी कोई क्वेश्चन है तो देखो इस टॉपिक पर मैं चार पांच वीडियो बना चुका हूँ, उन सभी को देख लो एक बारी और इस वीडियो को देख लो, और फिर भी कोई डाउट है तो बेटा ज़रूर पूछो, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों की सहूलियत के लिए ही मैं यहाँ पर हूँ अपने इस चैनल पर। अगर आप, आपका प्यार वगैरह बना रहेगा तो काफ़ी अच्छा लगेगा मुझे। बाकी अपना प्यार वगैरह बना कर रखें, अपना सपोर्ट बना के रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। बाकी अपना प्यार वगैरह बना के रखें। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.